नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। No hard work only smart work episode one में हम आपको बताएंगे कि बच्चों का पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता है। अगर आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो उसके क्या नुकसान है, अगर आपके बच्चों का पढ़ाई में मन लगता है तो उसके क्या फ़ायदे हैं। हम आपको अगले एपिसोड में ये बताएंगे कि आपके बच्चों का अगर पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो इसके लिए आप क्या खास उपाय करें, क्या करें ताकि आपके बच्चों का पढ़ाई में मन लगना शुरू हो जाए और आपके बच्चों को परीक्षा में अच्छे अंक आना भी शुरू हो जाए। हम आपसे ये वादा करते हैं कि आपके बच्चों को मैं 100% अंक दिलवा कर ही रहूँगा, लेकिन आपको भी एक वादा करना है कि आपको एक एक एपिसोड देखना है, उसी के बाद आप अपने बच्चों को गाइड कर पाएंगे, एक मार्गदर्शन दे पाएंगे ताकि आपके बच्चे परीक्षा में या अपनी ज़िंदगी में अच्छा कर सके। तो हम सीधा चलते हैं कि अगर बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो इसके क्या कारण हो सकते हैं। देखिए, कुछ समान कारण है और कुछ विशेष कारण है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो उसके क्या सामान्य कारण हो सकते हैं। जो पहला कारण है, पढ़ाई का उपयुक्त माहौल ना होना। देखिए, कभी-कभी आपके घर में अच्छे माहौल नहीं होते हैं, जैसे घर में परिवार वाले लोग हैं वो हमेशा टीवी देखते हैं या किसी अन्य चीज़ों में हमेशा उलझे रहते हैं। तो अगर आपके परिवार का या आपके फैमिली का माहौल अच्छा नहीं है तो बच्चों का भी पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। पढ़ने का उचित समय का ना होना, कभी-कभी बच्चे उचित समय पर नहीं पढ़ते हैं, वो गलत समय पर पढ़ते हैं, तो इसकी वजह से भी उनको पढ़ाई में मन नहीं लगता है। पढ़ने के लिए उपयुक्त सामग्री का ना होना, बच्चे नटखट होते हैं, अगर सारी की सारी सामग्री बच्चों के पास उपलब्ध ना हो तब भी बच्चा को पढ़ने में मन नहीं लगता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि सारी की सारी सामग्री जो बच्चों को चाहिए वो उपलब्ध होना चाहिए, तो उनको पढ़ने में मन लगेगा या उनको कोई कारण नहीं मिलेगा जिससे वो पढ़ाई में उनका मन न लगे। जो सबसे बड़ी बात है, उचित मार्गदर्शन का होना। देखिए, कभी-कभी आप अपने बच्चों पर ध्यान नहीं देते हैं या उनको आप एक गाइडेंस नहीं देते हैं, एक मार्गदर्शन नहीं करते हैं, आप अपने कामों में उलझे रहते हैं। आपके पास बहुत काम होते हैं, आपका बिजनेस है, नौकरी है, चाकरी है, आप अपने बच्चों पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। तो अगर आप अपने बच्चों पर ध्यान नहीं दे पाएंगे तो निश्चित रूप से बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। अन्य कार्यों से व्यवधान होना, जैसे कभी-कभी कोई खास कार्य हो जाती है या बच्चों का यहाँ से वहाँ जाना होता है या लोगों की ट्रांसफ़र हो जाती है, तो ऐसे केसेस में भी बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है। कभी-कभी एकाग्रता की कमी हो जाती है, बच्चों में जो कंसंट्रेशन लेवल है वो भी कम हो जाती है, जिससे बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है। तो इन चीज़ों को मैं आपको अगले एपिसोड में बताऊंगा कि कैसे बच्चों की कंसंट्रेशन लेवल बढ़ाएं, कैसे उसकी एकाग्रता को आप बढ़ा सकते हैं।
इसके साथ साथ दृढ़ निश्चय का अभाव, एक डिटर्मिनेशन नहीं होता है कि आपको पढ़ना है, एक दृढ़ निश्चय का होना, इसका अभाव होना भी पढ़ाई में मन लग, न लगने का एक कारण होता है। तो इन कारणों की वजह से बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है, यह एक सामान्य कारण मैंने आपको बताया। इसके साथ साथ पढ़ाई में मन न लगने के कुछ विशेष कारण भी हैं। वो विशेष कारण क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, पढ़ाई का कोई उद्देश्य ना होना। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है या कोई उद्देश्य नहीं है तो आपको पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। कोई लक्ष्य का ना होना, कोई आपका एम नहीं है तो भी पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। पढ़ाई करने के लिए उत्साहित ना होना, जैसे कभी-कभी आप एक मोटिवेट नहीं होते हैं कि पढ़ाई के लिए नहीं, आपको उत्साहित होना है, इसकी भी कमी है तो आपको पढ़ाई में मन नहीं लगेगा या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। टीवी, मोबाइल पर ध्यान होना, आजकल के ज़माने में जो स्मार्टफोन है इसकी वजह से काफ़ी बच्चों की जो पढ़ाई मन लग, का न लगना, इसका बहुत बड़ा रीज़न है। टीवी का हमेशा देखना या मोबाइल पर हमेशा लगे रहना या पढ़ाई के साथ साथ मोबाइल पर ही चैटिंग करना या व्हाट्सएप देखना, तो इन चीज़ों की वजह से भी कभी-कभी आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है। इसके साथ साथ रेगुलर study का नहीं होना। कभी-कभी क्या होता है कि जब आपकी क्लास स्कूल में या ट्यूशन क्लास में में चल रही होती है तो भी आप छुट्टी लेकर के लंबे समय तक बाहर चले जाते हैं किसी काम से। तो अगर बच्चे क्लास में रेगुलर ना रहेंगे तो जब वो क्लास में लौट कर आएंगे तो वो काफ़ी चीज़ें छूट चुकी होगी, जिसकी वजह से भी बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है। इसके साथ साथ देर रात तक जागना, अगर आप देर रात तक जगते हैं और बच्चों को भी देर रात तक जगा कर रखते हैं तो बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। जो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है, पेरेंट्स, जो माता पिता है, पेरेंट्स का बच्चों का पढ़ाई के समय में टीवी देखना। जब आपके बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो पेरेंट्स टीवी देख रहे होते हैं तो बच्चों का पढ़ाई मन नहीं लगेगा। उनको लगेगा कि हमारे माता पिता, हमारे पेरेंट्स ही टीवी देख देख रहे हैं, तो उनको भी, बच्चों को भी टीवी देखने का मन करेगा और उनको पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। इसके साथ साथ पॉजिटिव एटीट्यूड का ना होना। अगर आपके बच्चों का एटीट्यूड पॉजिटिव नहीं है तो भी उनको पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। लैक ऑफ डिसिप्लिन, अगर आपके बच्चे डिसिप्लिन नहीं है या आपकी बातों को नहीं मानता है, जो स्कूल जाते हैं टीचर की बातों को नहीं मानता है, तो ऐसे केसेस में भी देखा गया है कि बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है।
अच्छी नींद का ना होना या ना सोना। अगर आपकी बच्चों का अच्छी नींद नहीं होगी तो निश्चित रूप से उसको पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, उसको नींद आना शुरू हो जाएगा। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, एक समय में दो काम करना। आजकल के बच्चे जब जाते हैं स्कूल ट्यूशन क्लासेस तो पढ़ाई के साथ साथ अपने साथ स्मार्टफोन भी रखते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं और बीच बीच में व्हाट्सएप पर चैटिंग भी कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना है। एक समय में दो काम अगर करेंगे तो निश्चित रूप से आपका कंसंट्रेशन भंग होगा और आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। अच्छे खाना का ना खाना, जो हाइजेनिक फूड्स है उसका ना खाना। कभी-कभी आप अपने बच्चों को एक हाइजेनिक फूड्स नहीं देते हैं, जिसकी वजह से भी क्या होता है, दिमाग में जो एक रस का उत्पन्न होना वो नहीं होता है, जो पढ़ाई में ये बच्चों को कंसंट्रेशन में मदद करता है। तो निश्चित रूप से बच्चों को अच्छा खाना खिलाना भी चाहिए। अब जो इम्पोर्टेंट बात है, अगर आपके बच्चे का पढ़ाई में मन लगने लगता है या लगता है तो उसके क्या फ़ायदे हैं? अगर आप किसी किताब को अच्छे से और मन लगा के पढ़ते हैं तो आपको वो किताब जो पढ़ रहे हैं उसे पढ़ने में रुचि आने लगता है और फिर आपको जल्दी समझ में आने लगेगा। तो जब भी आपको पढ़ाई में मन लगने लगता है तो जो चीज़ आप पढ़ेंगे वो चीज़ें आपको जल्दी समझ में आने लगेगी और वो जल्दी याद भी हो जाएगी। अगर आप ध्यान लगाकर पढ़ते हैं तो आपको कोई भी टॉपिक जल्दी याद हो जाएगा, आपको नींद नहीं लगेगी और जब भी आप ध्यान लगाकर पढ़ेंगे। तो मैं आपको अगले एपिसोड में ये बताऊंगा कि कैसे बच्चों का पढ़ाई में ध्यान आप लगा सकते हैं, किन तरीकों का इस्तेमाल करके, मैं आपको अगले एपिसोड में निश्चित रूप से बताऊंगा। अब जो दूसरी महत्वपूर्ण बात है, अगर आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो पढ़ाई में अगर मन नहीं लगता लगता है तो उसके क्या नुकसान है? तो सबसे पहला नुकसान ये है कि अगर आप पढ़ते वक्त ध्यान से नहीं पढ़ोगे तो आपको याद किया हुआ चीज़ें अगले दिन ही आप भूल जाओगे। अगर आप ध्यान से नहीं पढ़ते हैं तो जो चीज़ आज आप याद करते हैं तो निश्चित रूप से आप उसको कल भूल जाएंगे या थोड़ी देर में ही भूल जाएंगे। ध्यान से नहीं पढ़ने से आपको पढ़ाई बोरिंग लगने लगती है, इसका भी आप ध्यान रखें। मैं आपको अगले एपिसोड में बताऊंगा कि कैसे पढ़ाई को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। जब आपकी पढ़ाई बोरिंग हो रही है तो आप कैसे इसको इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। आपको निश्चित रूप से अगले एपिसोड को देखना है, तभी आप इन चीज़ों को समझ पाएंगे। इसके साथ साथ आप जो पढ़ रहे हैं उसे याद करने या समझने में समय लगेगा अगर आपको पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है तो।
अगर ध्यान लगा के नहीं पढ़ोगे तो आपको नींद आना भी शुरू हो जाएगा। तो ये चीज़ें जब आपको पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो इसके कुछ नुकसान भी है। अगर आपके बच्चों का पढ़ाई में मन लगता है तो उसके बहुत फ़ायदे हैं। आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, कोई मेहनत नहीं करना पड़ेगा, आपके बच्चे खुद ब खुद अच्छे कर लेंगे, अच्छे रिजल्ट आएंगे, अच्छे अंक आएंगे, अच्छे मार्क्स आएंगे उनको उनके एग्जामिनेशन में। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों, सगे संबंधियों के साथ शेयर करें, ताकि उनके बच्चों को भी अगर पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो इन चीज़ों का फ़ायदा उठा करके वो अपने बच्चों को एक मार्गदर्शन कर सकते हैं, एक गाइडेंस दे सकते हैं, ताकि उनके बच्चों को भी पढ़ाई में मन लगने लगे और अच्छे अंक आने लगे। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अगला एपिसोड ज़रूर देखें, तभी आपको पूरी तरह से समझ में आएगा कि आपको किस तरह से अपने बच्चों को गाइडेंस देना है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।